दोस्तो दिली गुरुग्राम और इस्टन पेरिफेरल के रास्ते राजस्थान जाने वालों को बड़ी राहत मिलने जा रही हैं लंबे इंतिजार के बार दिली मुंबई एक्स्प्रेस वे को यातियाप के लिए खोलने की तियारी हैं National Highway Authority of India ने सोना से दोसा तक एक्स्प्रेस वे को खोलने की अनुमती मांगी है संभावना है कि अगले महीने यानि फरवरी में एक्स्प्रेस वे को यात्रा के लिए खोल दिया जाएगा इससे दिली से दोसा और जैपुर तक का सफर काफी आसान हो जाएगा दोसा तक करीब साड़े तीन घंटे और जैपुर तक पाँच घंटे में पहुचा जा सकीगा एक्स्प्रेस वे को यात्राइद के लिए खोलने जाने के साथी तोल वसूली भी शुरू हो जाएगी क्योंकि सभी जगाहों पर टोल प्राजा तयार है आपको बता दे कि NHAI की अधिकारियों का कहना है कि एक्स्प्रेस वे की मुख्य सड़क का ट्रायल लिया गया है जो सभी माप दंडो पर खड़ी उत्री है टोल वसूलने के लिए लगाए गया स्कैनर और आटोमाटिक नंबर प्लेट रीडर कामरे भी सही तरीके से काम कर रहे है सड़क परिवहन मंत्राले टोल दरो को पहले ही मंजूरी दे चुका है जब तक पूरा एक्स्प्रेस वे नहीं खोला जाता है तब तक दो रुपे 19 पैसे प्रती किलोमीटर की हिसाब से टोल लिया जाएगा दोस्तो दिली से मुंबई तक एक्स्प्रेस की कुल लंबाई 1280 किलोमीटर है जिसमें से पहले चरण में नेशनल हाईवे के दिली छेत्रिये कार्याले की अधीन आने वाले हरियाना और राजस्थान की सीमा में करीब 276 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेस वे को यातयात के लिए खोला जाएगा इस्टन और वेस्टन पेरिफेरल को जोडने वाले लूप के कुछ रयाप का काम बचा है इसके साथ ही एक्सप्रेस वे के किनारे होटल धाबे और पेट्रोल पंप बनाये जा रहे हैं जिनका निर्मान अभी चलता रहेगा वानों को बिना रोके फास्टेक के जरीए टोल लिया जाएगा इसके लिए पूरे एक्सप्रेस वे पर आटोमेटिक नमबर प्लेट रीडर कैमरे लगाए गए हैं जो चलती वही गारी से फास्टेक और नमबर प्लेट को स्कैन कर लेंगे इसके बाद फास्टेक वालेट से निधारित दूरी के हिसाब से टोल काटा जाएगा खास बात ये है कि एक्सप्रेस में से हर्याना का गुरुग्राम सोहना, नू, मेवात और राजस्थान के अलवर और दोसा जीला और शेयर से सीधे एक्सप्रेस से ये जुड़ जाएंगे फिलाल इस कबर में इतना ही, बागे खबरों के लिए देखते रहे है, जनता की आवाज जनता की आवाज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ की बैल आइकन जरूर दबाएंगे